हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू लेट्स ट्रैफ, आज का आमारा टोपिक है Rules for Inspection Opening पिछले वीडियो में अमने openings के rules के बारे में देखा था और इस वीडियो में हम inspection opening इसलिए जरूरी होता है और वो क्या size का देना जरूरी है तो नॉर्मली जो प्रेशर वेसल हम कॉंप्रेश एर के साथ या तो जिसके अंदर करोजन इरोजन या तो मेकैनिकल वैब्रेशन होना है उसको हमें एक सुटेबल मैन होल या तो हैंड होल या तो कोई और ओपनिंग जो इंस्पेक्शन और क्लेनिंग परपस के लिए या इंसपट्यों और क्लेणिंग परपस के लिए में और कुछ ओपनिंग देने पड़ते हैं उसको बोलते हैं इंस्पेक्शन ऑपनिंग जानि जिसकलिए एक्जामनेस जहां से कर सके या एक के और य कोई फो दो फिरोच आपणे जोरू होदी को तब को तबारा से आटरां इंश में दाई का उसमें नेदा जोरू हाँ है दो वित आटो से चुरूरी की तक का मैंनो होल देना चाहिए या तो तो दो इंच इन्च इंच इंच आइडी से बड़ा है तो इसमें भी मिनिमम एक सिस्टेन इंच आईडी का मैनल होना ज़रुए है और उसमें टू-6 इंच पाइप साइज के नोजल होना ज़रुए है जो कि इंस्पेक्शन पर्पस के लिए कंपल सरी यह जो हमने दिखाया है मिनिमम मतलब यह रिक्वार है इतना देना चाहिए इसके अलाव भी अगर कोई दूसरा कोई परपस के लिए अगर देना जरूरी हो जाता है तो देना चाहिए तो इसी तरह से जो ओपनिंग इंस्पेक्शन ओपनिंग उसके बारे में इस व शरवागजस के लूझे वार था चाहिए आ